हारुफीक्स सैमसंग कोर एडवांस ब्लेक एंड वाइट डिस्प्लेइ प्रॉब्लम नमस्कार डोस्तों स्वागर आप सभी का तिकराच यूटूब चैनल पर तो दोस्तों आज की इस वीडियो पर मैं आपको बताने वाला हो कि कैसे आप जी आपने सैमसंग की डिवाइस मे यहाँ पर दोस्तों आपको दिखाई दे रहा है आपका स्क्रीन ब्लेक और हो चुका है तो फिर दोस्तों यहाँ पर हो सकते हैं कि आपका बेट टाइम मोट इनेबल हो गया होगा या फिर कुछ और सेटिंग आपने इनेबल कर दिया होगा जिसके वज़े से आपको यह प् चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करते हुए बेल आइकोन को क्लिक करें और अगर आप उनलाइन पैसा कमाना चाहते तो वीडियो डिस्क्रिप्शन पर आपको लिंक मिल जाएगा कि किसी भी प्रॉब्लेम के रिगार्डिंग पर आप हमें ट्विटर पर फॉलो करके मेसेज भी कर सकती है चलिए दोस्तों वीडियो शुरू करते हैं तो दोस्तों यहाँ पर सबसे पहले आपको करना क्या है आप सेटिंग पर जाएं ठीक है सेटिंग पर जाके दोसुट डिस्प्ले मोट इनेबल करें और चेक किजिए यहाँ पर आपका डार पीचे में जाना है digital well-being and parental control पे आपको क्लिक करना है और उसके बाद आपको यहाँ पर सेलेक्क करना है बैट टाइम मोट और आपका जो बेट टाइम मोटे उसको बंद कर देना है शेडूल पर आपको सेट नहीं करना है completely burn कर देना है ठीक है आपका bedtime mode उसके बाद दोस्तों आपको next पर क्या करना है डिस्प्ले पर जाना है और आपका adaptive brightness बन कर दीजे ठीक है यहाँ पर i comfort shield बन कर दीजे और visibility enhancement पर जाए ठीक है visibility enhancement तो यहाँ पर सारे setting setting off होना चाहिए high contrast theme high contrast font highlight button color invention और सबसे important setting जोई color correction ठीक है तो इसको बंद कर दीजे तो इतना करने के बाद दोस्तों आपका problem solve हो जाएगा सारे साथ दोस्तों software update नहीं है तो software को update कर लेना और सारे problem solve हो जाएगा ठीक है तो इस अरगे से आपने mobile के black and white display problem solve कर सकते हैं अमीद करते हैं आपको यह वीडियो पस्ते होगा thanks for watching